तो डेट टाइम formula में जैसा कि आपको पता है कि डेट की जो हमारे इसमें होता है, कोई भी डेट के लिए हम कंट्रोल प्लस सेमी कॉलन दबाते हैं तो करंट डेट आ जाती है, कंट्रोल शिफ्ट सेमी कॉलन दबाते हैं तो करंट टाइम आ जाता है। ठीक है, इसकी बेसिक डिटेल आपको पता है कि जब आप जनरल फॉर्मूले में करते हैं तो कुछ नंबर्स आते हैं। ठीक है, इन नंबर का मतलब होता है कि ये 1 जनवरी 1900 से चलते हुए अब तक काउंटिंग करते आ रहे हैं डेट की।
जी।
इसी तरह से जब टाइम को जनरल में करते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पे कुछ डेसिमल प्लेसेस के बाद जो वैल्यूज होती हैं वो टाइम को रिप्रेजेंट करती हैं। तो अगर आप इन दोनों को कंबाइन कर दें तो करंट डेट और करंट टाइम में के लिए हमें ये नंबर मिलता है। तो अगर मैं टाइमिंग दिखाऊं इससे फॉर्मेट में बदल के डेट विद टाइम, तो डेट विद टाइम का जो फॉर्मेट है ये आपको डेट विद टाइम दे देगा, करंट डेट के साथ करंट टाइम। अब देखिए डेट को कंबाइन कैसे करते हैं। डेट के लिए फॉर्मूले क्या क्या यूज होते हैं, जैसे मुझे निकालना है डे, मंथ और ईयर। ठीक है, एक डेट में से मुझे, जैसे कि ये डेट है, इसमें से डे अलग करना है तो मेरे पास है डे का formula. ठीक है, डे के फॉर्मूले से डे निकाला जा सकता है, मंथ के फॉर्मूले से मंथ निकाला जा सकता है और ईयर के फॉर्मूले से ईयर निकाला जा सकता है। वापस इसको कंबाइन करने के लिए डेट का formula है। डेट के formula में पहला पैरामीटर जो लेता है वो ईयर लेता है, दूसरा पैरामीटर लेता है मंथ, तीसरा पैरामीटर लेता है डे। ठीक है, तो यहाँ से वही डेट आपको रिटर्न हो जाएगी जो आपकी यहाँ से। अब कैलकुलेशन के लिए देखते हैं कि मान लीजिए इसमें मुझे दिन जोड़ने हैं, ठीक है, 12 दिन जोड़ने हैं, तो इसको हम डायरेक्टली प्लस कर सकते हैं, दिन तो डायरेक्ट प्लस कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। मान लीजिए मुझे महीने प्लस करने हैं, 2 महीने प्लस करने हैं, तो महीने डायरेक्टली प्लस नहीं हो सकते, इसके लिए हमें formula यूज करना पड़ेगा ई डेट का। ठीक है जी, ई डेट में आप कोई जो डेट लेंगे और फिर उसमें कितने महीने जोड़ने हैं वो यहाँ सेकंड पैरामीटर में दें। ठीक है, तो ये क्या रिटर्न करेगा आपको, ये आपको वो डेट रिटर्न कर देगा उतने महीने जोड़ के। ठीक है जी, अब देखते हैं ईयर जोड़ने हैं, 2 साल जोड़ने मान लीजिए ऊपर वाली डेट में, तो ईयर जोड़ने के लिए आप या तो ई डेट को यूज कर सकते हैं कि स्टार्ट डेट ली और ये यहाँ से ये पैरामीटर लेके इसमें मल्टीप्लाई कर दिया 12। ठीक है, मंथ अपने आप संभाल लेगा। 2 साल का मतलब 24 महीने हो गए, तो ये उतना निकाल के आपको डेट रिटर्न कर देगा। ठीक है। एक और तरीका है कि जैसे मान लीजिए ये सारा एक साथ जोड़ना है, तो इसमें हम यूज कर सकते हैं यही डेट का formula जैसे हमने कंबाइंड किया था। ठीक है, मैंने डे यहाँ से ले लिया, ईयर यहाँ से ले लिया ऊपर से, प्लस यहाँ से ईयर ये जोड़ दिया, तो ईयर के पैरामीटर में कैलकुलेशन हो गई जो ईयर के formula से निकल के आ रही है और क्या जोड़ना है। इसी तरह मंथ में कर सकते हैं। ठीक है जी, पैरामीटर में मंथ के पैरामीटर, और इसी तरह डे के पैरामीटर में कर सकते हैं। ठीक है जी, तो इस तरह से आप इसमें जमा घटा कर सकते हैं। ठीक है जी। अब इसके बाद जो जैसा कि मैंने एक formula बताया था कि किसी भी मंथ की आपको एंड डेट पता करनी है, तो हमारे पास कौन सा formula होता है?
End of day, end of month.
हाँ, ईओ मंथ। तो ईओ मंथ का यूज कर सकते हैं। स्टार्ट डेट और मंथ लेता है, मंथ में आप 0 देंगे अगर करंट मंथ का चाहिए, और अदरवाइज 1 2 3 देंगे तो वो एक एक बढ़ाते चले जाएगा, तो एंड डेट आ जाती है। उसी के बाद एक और होता है कि जैसे कि मान लीजिए इस डेट को मैं एक सरकारी ऑफिस में गया और उन्होंने कहा कि आप 20 वर्किंग डेज के बाद, या मतलब आपको वर्किंग डे निकालने हैं। ठीक है जी, तो वर्क डे के लिए किसी दो डेट के बीच में कितने वर्किंग डे थे उनको निकालने के लिए हम यूज करेंगे नेटवर्क डेज का formula, ठीक है जी, जिसमें स्टार्ट डेट दे देंगे, एंड डेट दे देंगे, तो उसमें बीच में जितने वर्किंग डे थे एक्सेप्ट संडे सैटरडे को छोड़ के, सैटरडे संडे को छोड़ के, मान लीजिए कि उसमें एक ऐसा दिन था जिस दिन छुट्टी भी होती है एक या दो, तो हमारे पास यहाँ पे जो थर्ड पैरामीटर है हॉलीडे लिस्ट, तो हम पूरी लिस्ट यूज कर सकते हैं कि जिसमें बीच में सरकारी छुट्टियां रही है, तो उतना माइनस करके दिखाया। ठीक है जी। इसी की तरह आप किसी ऑफिस में गए और उसने कहा कि मेरे से आप 20 वर्किंग डे बाद में लिए, ठीक है जी। तो कौन सी डेट आएगी, तो जैसे नेटवर्क डे है, इसी तरह हमारे पास वर्क डे का function है, इसमें स्टार्ट डे डाल सकते हैं, कितने डेज हैं, और इसी की तरह ही ये भी एक हॉलीडे लिस्ट भी सपोर्ट करता है, अगर देना चाहे तो दे सकते हैं। तो ये नेक्स्ट डे बताएगा कि 20 वर्किंग डे के बाद कौन सी डेट हो जाएगी। इन दोनों function में नेटवर्क डे और वर्क डे में आपको दिखा रहा है ये कि मतलब खाली सैटरडे संडे कर सकते हैं, ठीक है जी। बट अगर 2010 से ऊपर वाले वर्जन में जाएंगे, 10 या 13 में, तो इसके दो फॉर्मूले हैं जिसमें हर, क्योंकि जरूरी नहीं हर जगह सैटरडे संडे ही ऑफ हो, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपके पास है network day dot international INTL करके एक function है, जिसके अंदर आपके पास जो आपका वीकेंड है वो आप चूज कर सकते हैं कि कौन सा वीकेंड रहेगा, सैटरडे संडे रहेगा, संडे मंडे रहेगा, मंडे ट्यूसडे रहेगा, या संडे ओनली सैटरडे ओनली, इस तरह से वीकेंड चूज कर सकते हैं, ठीक है जी। इसी तरह का आपका वर्क डे के अंदर भी है, work day dot international function, जिसके अंदर ये फ्लेक्सिबिलिटी है, ठीक है जी। बट वो 2010 के ऊपर वाले वर्जन में चलता है। Then इसके बाद किसी भी डेट का आपको वीक डे जानना है, कौन सा वीक डे है, तो अपने पास वीक डे का formula है, ठीक है जी। डेट दीजिए सीधा उसके अंदर, तो वीक डे 1 का मतलब होता है संडे, ठीक है जी। इसमें आप डायरेक्ट डेट देंगे, रिटर्न टाइप जिसमें 1 2 3 आपका एक्सेप्ट करता है। अगर मैं 2 डालता हूँ तो ये 7 दिखाएगा, मतलब कि ये जो 2 का पैरामीटर जो है हमारा मंडे टू सैटरडे को एक्सेप्ट, फॉर्मेट को एक्सेप्ट करता है, ठीक है जी। अगर मैं इसकी जगह 3 डालता हूँ तो ये मंडे टू सैटरडे का, मंडे टू संडे का फॉर्मेट एक्सेप्ट करता है, बट जो काउंटिंग है वो 0 से 6 में दिखाता है, 0 1 2 3 4 इस तरह से, ठीक है जी। अगर डिटेल देखनी है तो आप fx के function में यहाँ रिटर्न टाइप में क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ क्लिक करके करा है ये बता रहा है कि for Sunday to Saturday 1 to 7 आप एक दीजिए, बाय डिफॉल्ट भी यही रहता है। Monday 1 to Saturday Sunday 7, मतलब मंडे के लिए एक रिटर्न करेगा, संडे के लिए 2, और मंडे 0 टू संडे 6 2।
तो तीन पैरामीटर लेता है, बाय डिफॉल्ट जो होता है वो 1 पे चलता है। ठीक है, वीक डे पता लगा सकते हैं इससे। इसी तरह से एक और function है हमारे पास वीक नम का। वीक नम का function क्या रिटर्न करता है कि कौन सा हफ्ता चल रहा है। ठीक है, तो जैसे 5 दिसंबर में 49वां हफ्ता चल रहा है, कौन सा वीक चल रहा है। Return type is a number 1 or 2 that determines the type of value. तो 1 और 2 में क्या डिफरेंस है इसको देख लेते हैं। तो function इसको मैंने यूज नहीं किया, नॉर्मली यहाँ तक यूज करता हूँ। वीक बिगिंस ऑन संडे, 1 देते हैं तो week begins on Sunday, week day are numbered 1 to 7। अच्छा, एक में क्या होता है कि आपका हफ्ता जो है संडे से स्टार्ट होता है, अगर 2 देंगे तो वो मंडे से स्टार्ट होगा। ये सिंपल, ये छोटा सा फर्क है इसके बीच में। Then आपके चलते हैं टाइम की कैलकुलेशन पर। एक बार देख लेते हैं कि इस फॉर्मूले में डेट का कोई तो नहीं छोटा। टाइम की कैलकुलेशन पे चलते हैं कि टाइम की कैलकुलेशन कैसे होती है। तो टाइम के लिए हमें क्या मोस्टली क्या चाहिए होता है, our, minute और ठीक है। तो आवर निकालने के लिए आवर का formula है, मिनट निकालने के लिए मिनट का formula है, और सेकंड निकालने के लिए सेकंड का formula है। वापस इसको कंबाइन करने के लिए टाइम का formula है। ठीक है जी, इसमें पहला आवर लेता है, फिर मिनट लेता है, फिर सेकंड लेता है। तो कैलकुलेशन से वैसे आप करेंगे कैलकुलेशन मैनुअल से तो बड़ा इनको जोड़ना बड़ा भारी लगता है, बट आप इस कैलकुलेशन से इन फॉर्मूले के जरिए जल्दी जोड़ सकते हैं। जैसे मैं 2 घंटे 5 मिनट और 15 सेकंड जोड़ने हैं इस लाइन में, तो अगर मुझे इसमें जोड़ना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैनुअल जोड़ना है तो मुझे वही प्लस लगा के, अब इसमें 2 घंटे जोड़ने हैं तो कैसे करना पड़ेगा, ये डिवाइडेड बाय पहले तो 24, ठीक है जी, और इसको टाइम में कन्वर्ट करता हूँ तो 2 घंटे जुड़ गए। अब मिनट जोड़ने हैं तो प्लस इसमें क्या होगा, मिनट जोड़ने तो इसको डिवाइडेड बाय 24 मल्टीप्लाइड बाय 60, इस तरह से डिवीजन लेनी पड़ेगी। तो क्या है, इसमें 5 मिनट जुड़ गए। और सेकंड के लिए इसी तरह से ही फॉर्मेट करना पड़ेगा, ये एक मल्टीप्लाई बाय 60 और लगाना पड़ेगा। पैरामीटर को यहाँ से तो इस फॉर्मेट में नहीं देख पा रहे हैं तो कंट्रोल 1 से यहाँ से चेंज कर सकते हैं फॉर्मेट टाइम का, सेकंड वाला भी देखा है आपको आ रहा है। दूसरा तरीका है इसमें टाइम के फॉर्मूले से, जैसे हमने डेट जोड़ा था वैसे ही आवर में आवर जोड़ दीजिए, मिनट में और सेकंड में सेकंड जोड़ दीजिए। फॉर्मेट ये वाला कॉपी कर लिया, ठीक है, देखिए सेम कर। तो इस फॉर्मूले की बजाय ये formula आपको लगाना ज़्यादा आसान है, कॉम्प्लिकेशन नहीं। अब क्या करते हैं, टाइम में तो वैसा ऐसी कोई मतलब कॉम्प्लिकेशन होती नहीं है, तो एक एग्जांपल देखते हैं इसमें कैलकुलेशन का, टाइम की कैलकुलेशन कैसे करेंगे। ठीक है जी, जैसे ये कुछ इन टाइम आउट टाइम है, मुझे इसमें निकालना है कि ओवर टाइम देना है मैंने, उसका इन टाइम आउट टाइम है, ओवर टाइम देना है। ठीक है, तो ओवर टाइम के लिए क्या है, मैंने कहा कि 8 घंटे के बाद फ्लेक्सिबल शिफ्ट है, 8 घंटे के बाद जितने घंटे भी काम करें उसमें 50 रुपये मतलब 50 रुपये पर आवर का पे करे। ठीक है जी, तो इसके लिए सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, our difference. ठीक है जी, तो मैंने क्या करना है, लेटेस्ट वाले में से अगर मैं ऐसे माइनस करूं तो इसका रिजल्ट क्या आएगा मुझे खुद नहीं समझ आएगा। ठीक है, बेटर है कि आवर का function यूज करना है इसकी जगह।
क्योंकि ये हमें नंबर्स में दे दे, रिटर्न कर देगा सीधा सीधा, तो उसमें कॉम्प्लिकेशन नहीं रह जाएगी। जनरल में कर देता हूँ, 13 आवर्स यहाँ आ रहा है, इसको ड्रैग कर लेता हूँ, हर एक के आर आ गए। एक एक का formula लगा दूंगा इसमें कि अगर ये जो है ग्रेटर देन 8 है तो क्या करे, यहाँ पे जो रिजल्ट दे दे वो दे दे ये -8, ठीक है जी, अदरवाइज 0 दे, ठीक है जी। तो एक्स्ट्रा आवर्स आ गए। अब सीधा सा इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो ये ओवर टाइम निकल आया। अब एक formula में इसको कंबाइन कर लेते हैं। तो इसमें मैंने इसका रेफरेंस देखना है, ये जहाँ पे यूज हुआ है यहाँ से ये formula कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे जहाँ जहाँ वो यूज हुआ है उस पर पेस्ट कर दूँगा। बट इसमें एक चीज़ है, यहाँ पहले ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। ये अपने आप में कंप्लीट formula हो गया। फिर मल्टीप्लाई बाय 50 लेना है, इस formula को पूरे को उठा लिया यहाँ, और जहाँ इसका रेफरेंस मैंने यूज किया उसकी जगह ये formula लगा दिया। ये तो कंप्लीट आपका ये formula आपका हो गया। कंट्रोल एक्स करके मैं यहाँ ले आया और ड्रैग कर दिया, इसको डिलीट कर देता हूँ। तो ये एक ओवर टाइम का formula आपके सामने है, ओवर टाइम कैलकुलेट करने का, ठीक है जी। तो डेट टाइम को आप इस तरह से हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपके लिए एक टास्क है कि आप सेकंड सैटरडे कैसे निकालेंगे उसको ढूंढेंगे, ठीक है। इसका formula आपको बनाए, इन्हीं फार्मूले में ही बीच में ही है। बाकी अब नेक्स्ट आपको मैथ का formula दिखाता हूँ। मैथ के फार्मूले देखने हैं, डेट में इतने ही। मैथ के फार्मूले में जैसे आपको आपके पास कुछ नंबर है, और कुछ नेगेटिव भी है इसमें, बट रिक्वायरमेंट ऐसी आ पड़ती है चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, आपको लेने पॉजिटिव हो। तो इसके लिए हमारे पास formula होता है ABS absolute का, जो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो सबको पॉजिटिव में कर देता है। Then हमारे पास इसमें होते हैं कैपिंग के लिए दो formula होते हैं, सीलिंग और कॉम्बिंग। सीलिंग और फ्लोर। सीलिंग होती है छत, फ्लोर होती है फर्श। तो ये कैपिंग के रूल पे अप्लाई होता है। कैपिंग किस तरह की है वो आप इसको एग्जांपल देख के ही समझ लीजिए। कोई भी नंबर दिया और एक सिग्निफिकेंस दे दिया मैंने 7 जैसे दे दिया, तो ये क्या करेगा, जब तक 7 पूरा नहीं हो जाता तब तक 7 ही दिखाएगा। मतलब जैसे 7 के अंडर वाले में 7, इससे पार चलेगा तो 14, और उससे जैसे 14 से पार हुआ तो 21। तो इस पे एक तरह की कैपिंग लग गई है। सीलिंग मतलब ये हाउसफुल करके चल देता है। इसी तरह से फ्लोर का है तो ये फर्श है, ये रूफ से चालू करता है। इसमें क्या करेगा, जब तक कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक कंप्लीट नहीं दिखाएगा उसमें। यहाँ पे कंप्लीट 7 पहले ही आ जा रहा है कि उस सीरीज का कोई भी नंबर आ रहा है तो पहले आ जा रहा है कि ये इसके अंतर्गत आ रहा है, 7 के अंतर्गत। ठीक है जी, 7 से जो 14 के बीच में है तो ये दिखा रहा है कि ये 14 के अंतर्गत आ रहा है। इस तरह से जो फ्लोर का function है वो बाद में बताता है कि अच्छा यहाँ 7 पूरे हो चुके हैं, 7 का एक सेट पूरा हो चुका है, 7 ही चल रहा है। फिर 14 के बाद में ये 14 का एक सेट पूरा हो गया, ठीक है, फिर 21 का एक सेट पूरा हो गया। इस तरीके से फर्क ये है, सीलिंग पहले आपको शो कर देगा, फ्लोर बाद में शो करेगा। तो मैं डिवाइड बाय 7 कर देता हूँ इसकी वैल्यू को, तो ये हमारे कहीं काम आता है। ठीक है, उसी सिग्निफिकेंस से मैंने डिवाइड कर दिया। तो अब हम इसका क्वेरी के तौर पे यूज कर सकते हैं कि मान लीजिए कि अगर मैं कहूँ कि मुझे कोई भी प्रोडक्ट है जिसके अंदर 7 पीस है, कोई भी एक पैकेट है जिसके अंदर 7 पीस है, कुछ भी मान लीजिए चॉकलेट के मान लीजिए, तो अगर मुझे 16 चॉकलेट्स चाहिए तो कितने पैकेट खरीदने पड़ेंगे? तो सीधा सा आंसर इसमें 3, ठीक है जी। इसी तरह से फ्लोर में क्वेरी बनती है कि अगर मेरे पास 17 आइटम है तो मेरे पास कितने पैकेट बंद पड़े हुए हैं, ठीक है, पूरे पूरे हैं। जैसे मेरे पास 17 आइटम है तो उसमें कितने पैकेट मेरे पास पूरे हैं, कंप्लीटेड है, यहाँ 2 दिखा रहा है। इसका यूज मैंने किया था टैक्स से रिलेटेड एक formula बनाने के लिए। जैसे उसमें क्या था कि वेट का था, और वेट में उन्होंने कहा था जैसे 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक, मतलब 500 ग्राम तक हम चार्ज करेंगे 50 रुपये, और 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक हम चार्ज करेंगे 100 रुपये। तो उसके बीच में आइडेंटिफाई करने के लिए मुझे इस तरह की कैपिंग चाहिए, ठीक है। मान लीजिए उसी में मैं कैप लगा दूं इतने का, तो इससे मल्टीप्लाई करके सीधा सीधा मेरा रिजल्ट आ रहा था कि मान लीजिए 800 ग्राम की वैल्यू है, ठीक है जी, तो कितने से मल्टीप्लाई करके 50 से सीधा मल्टीप्लाई कर दिया, 100 हो गया, ठीक है। तो इस तरह से टैक्स वगैरह वाले जो फॉर्मूले बनाने में सबसे काम आता है। इसके बाद मेरे पास दो function है, इवन और ऑड। इवन ऑड क्या करते हैं, नियरेस्ट इवन ऑड नंबर निकाल देते हैं इवन नंबर का। तो इवन का formula मैंने इस पे लगाया तो इवन इवन दिखाने लगा आसपास के, ठीक है, 3 पे कंप्लीट कर दिया 4, 5 पे 6 कंप्लीट कर दिया, इवन बना दिया। इसी तरह से ऑड का function नियरेस्ट ऑड कर देगा, जैसे 2 के बाद 3 5 1 3 5 7 9 इस तरह से रिटर्न करेगा। Then उसके बाद फैक्टोरियल निकालते हैं हम नंबर का। फैक्ट का function है उसके लिए, फैक्टोरियल निकालने के लिए फैक्ट का फैक्टोरियल क्या होता है कि जैसे 5 4 3 2 1, जब आपस में मतलब कोई भी नंबर सप्लाई करेंगे और घटते क्रम में उसको मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, तो ये इनका फैक्टोरियल हो जाता है।
इसी के साथ ही एक एडिशनल function है फैक्ट डबल का, जो क्या करता है, मल्टीप्लाई तो करता है बट एक स्किप करके करता है। माने कि जैसे 5 किया, 4 छोड़ दिया, 3 किया, फिर 2 छोड़ दिया, 1 किया, ठीक है। इसके बाद एक आपके पास जैसे पॉसिबल नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन जानने हो तो पॉसिबल नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन, जैसे कि मेरे पास 5 आदमी हैं और मैं कॉम्बिन का function यूज करते हैं, मैं उनके 3-3 के ग्रुप बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है जी। तो कितने पॉसिबल ग्रुप बन सकते हैं ये वो बताता है। जैसे 10, इसी में मैं कहूँ कि मुझे 4-4 के ग्रुप बनाने हैं तो कितने पॉसिबल बनेंगे, 5 ग्रुप बनेंगे। मतलब वो जो एक बचेगा वही बार बार रिप्लेस होगा, तो हर बार अलग ग्रुप फॉर्म होगा, तो 5 अलग अलग तरह के ग्रुप बन सकते हैं, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन के लिए यूज होता है। Then आपको निकालने होते हैं ग्रेटेस्ट कॉमन डिविजिबल और लोएस्ट कॉमन मल्टीप्लायर, ये निकालना है। एलसीएम और जीसीडी के फॉर्मूले हैं, जैसा हमारे पास होता था लघुत्तम, हिंदी में लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक थे, तो उसके लिए हमारे पास ये formula है जीसीडी और एलसीएम का। तो लोएस्ट कॉमन मल्टीप्लायर के लिए मैं डालता हूँ 12 18, जीसीडी ग्रेटेस्ट कॉमन मल्टीप्लायर के लिए डालता हूँ नंबर 1। तो इन्होंने कहा कि 6 है ये जो सबसे बड़ा इनको डिवाइड कर सकता है, ठीक है। इसी तरह से हम एलसीएम निकालते हैं, लोएस्ट कॉमन मल्टीप्लायर, तो वो जैसे डिवाइड करके आपस में निकालते थे ना, तो ये बता रहे हैं कि 36 हो सकता है लोएस्ट कॉमन मल्टीप्लायर। या जैसे 12 को 3 से मल्टीप्लाई करें तो 12 3 36 हो गया, और 18 भी उसी से हो सकता है कि 18 दूनी 36 हो जाता है, ठीक है। तो जीसीडी एलसीएम के फॉर्मूले हैं दो यहाँ। Then round करने के लिए देखिए क्या क्या यूज करते हैं। कुछ नंबर्स ले लेता हूँ मैं, तो कुछ ले लिए। राउंड के लिए हम क्या यूज करते हैं, राउंड का function हमारे पास स्टैंडर्ड राउंड का, कि कितने डिजिट तक आपने राउंड करना है, तो मतलब मुझे कोई भी डेसिमल नहीं चाहिए, तो मैंने राउंड का function लगाया इसमें। तो इसमें क्या होता है कि ये राउंड कर रहा है कि जैसे 12.12 है तो 0.5 अगर होता है तो ये प्लस में कर देता है, उससे नीचे वाली वैल्यूज को मतलब ड्रॉप कर देता है। जैसे 12.54 का 13 देता है, इसी जगह 10.3 का सिर्फ 10 देता है। तो 0.5 के बाद की वैल्यू जैसे नॉर्मल राउंड होता है। इसी तरह हमारे पास एडिशनल function है राउंड अप, ये आप में राउंड कर देता है आपका। ये डिजिट सप्लाई करनी है, ये चाहे कुछ भी हो ये आपको बढ़ा के ही दिखाएगा। राउंड डाउन ये हमें घटा के दिखाता है। अब जैसे पेट्रोल पंप वाले हमसे पैसे लेंगे तो राउंड अप करके, या हमें किसी को देना होता तो राउंड डाउन करके। राउंड के function के अलावा दो function और हैं जो सेम काम करते हैं, इंट और ट्रंक का function देखेंगे, ये भी आप राउंड डाउन का काम करेगा। function राउंड डाउन, इंट और ट्रंक एक ही जैसा काम करते हैं। नंबर हाँ, इंटीजर में कोई पैरामीटर नहीं पड़ता है, ये तीनों एक जैसा करते हैं। मान लीजिए आपको इनको माइनस वैल्यू भी सप्लाई कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास ये 1223, अब मैं इन्हें -2 डिजिट तक भी राउंड कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पर -2 दे दूँ तो क्या करेगा, 1223 की जगह मुझे क्या दिखाएगा, 1200। मान लीजिए यहाँ 1253 होता तो 13। तो इस तरह से डेसिमल के अलावा भी राउंड कर सकते हैं। Then आगे देखते हैं इसमें अब जैसे रेडियस निकालने के लिए हमें पाई चाहिए होता है, मतलब रेडियस से एरिया निकालने के लिए किसी भी सर्कल का, तो जैसे 7 रेडियस हम यूज किया करते हैं, तो पाई का function है, पाई का function दे दीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए। क्या था, पाई आर स्क्वायर, दो बार कर देता हूँ मल्टीप्लाई, ठीक है। तो पाई के function से पाई की वैल्यू मिल जाएगी। आपको रियली पावर वाला function चाहिए तो एक आप कैरेट का साइन यूज कर सकते हैं, अदरवाइज पावर का function भी है। ये नंबर और इसकी पावर क्या है, पावर 2, ठीक है, तो सिंपल कर दे। दूसरा आपको स्क्वायर रूट निकालना होता है तो SQRT का function है स्क्वायर रूट। बाकी ये साइन कोस वाले मैं नहीं बताऊंगा तो फिर ये साइन कोस वैल्यू देते हैं आप।
Sandeep ji, ये रियल लाइफ में इतना यूज तो नहीं होते होंगे मैथ के function?
कोई बात नहीं, अगर आपको यूज हो गया, मैं खाली बता रहा हूँ कि कहाँ मिलेगा, ठीक है।
जी।
यूज तो मेरे भी नहीं होते कई बार। जैसे अब ये देखिए सीलिंग फ्लोर का है, सीलिंग फ्लोर का प्रैक्टिकली आइडिया निकालें तो आप निकाल नहीं सकते कि कहाँ लगेगा, है ना।
जी।
जरूरत पड़ेगी तो आप, अगर आपने किया होगा तो आपको याद आ जाएगा कि अच्छा यार ऐसा function तो है, है ना। तो ये यूज आ जाते हैं, जैसे ABS वाला function हो गया। फाइनेंशियल फॉर्मूले मोस्टली नेगेटिव लेते हैं तो ABS का formula काम आ जाता है कई बार, ठीक है। तो जब आप एडवांस फार्मूलाज पे जब चलेंगे, मतलब नीड्स आपकी बढ़ेंगी, एक्सपर्टाइज चीज़ों के साथ होगी, तो इम्पॉसिबल चीज़ को भी करने की कोशिश करेंगे। तो इम्पॉसिबल को पॉसिबल करने में कुछ ऐसे ही फॉर्मूले यूज में आते हैं। कब कौन सा formula कहाँ काम दे जाए कोई पता नहीं। मेरा काम तो है कि आपकी formula नॉलेज को एक्सटेंड करना, कि हाँ इस तरह के भी फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। Then हम क्या कर रहे थे, आगे चलते हैं उससे। जैसे आपको प्रोडक्ट निकालना होता है, जैसे क्वांटिटी और मान लीजिए क्वांटिटी करके अमाउंट करके मल्टीप्लाई करते हैं ना, उनको मान लेते हैं रेट क्वांटिटी, यहाँ निकालना होता है अमाउंट। इसमें सीधा मल्टीप्लाई करते हैं। वैसे तो नॉर्मल मल्टीप्लाई करने के लिए आपके पास प्रोडक्ट का भी function है। वैसे प्रोडक्ट का function भी सिंपल मल्टीप्लाई करता है, नंबर पैरामीटर आपस में मल्टीप्लाई कर देता है। इसको जैसे मैं सम करता हूँ, सम का formula लगाया। अब ये जो है, ये वैल्यू जो है, अब मान लीजिए इतनी लंबी कैलकुलेशन ना करना चाहूँ तो इसके लिए क्या formula लगा, मुझे खाली ये चाहिए, ठीक है।
सम प्रोडक्ट का formula.
हाँ, सम प्रोडक्ट का formula है जिसमें आप डायरेक्ट एरे दे सकते हैं। ये फॉर्मूले आपको पहले से ही आते हैं मुझे लगता है।
मैंने थोड़े बहुत जो है वो मैं कभी कभी यूज करता हूँ।
कोई नहीं, तीसरा formula जो कि मैं एरे में बताऊंगा आपको, मेरे को सम प्रोडक्ट की भी जरूरत नहीं है वैसे तो ये करने के लिए। सिंपल मैं सम का function लगाऊंगा, इसको एक एरे सिलेक्ट किया, मल्टीप्लाई, ये एरे सिलेक्ट किया और बस इसमें मुझे एंटर मारूंगा तो कुछ नहीं दिखाएगा। इसमें मैंने कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाऊंगा तो यही आएगा। हाँ, कहाँ चला गया, शीट निकल गई, ओहो नई शीट खुल गई। हाँ, तो सम प्रोडक्ट का इसमें क्या है ना, ये एरे का एडिशनल function है जिसमें ये करली ब्रेसेस आगे पीछे लग जाते हैं।
जी जी।
इसके बारे में बाद में बताऊं। वैसे एरे formula के बारे में पता है आपको?
एरे formula वैसे मुझे लाइक ज्यादा नहीं पता, लेकिन मुझे वो सीखना है वैसे एरे formula.
हाँ,
कॉन्सेप्ट मुझे आता है उसको थोड़ा बहुत।
अच्छा, तो चलिए वो तो एरे formula करेंगे फिर देखेंगे उसको फुल कर, ठीक है। बाकी आगे देखते हैं, जैसे सम है वैसे सम इफ भी formula है आपके पास। सम इफ वगैरह पता है आपको? सम इफ वगैरह
सम इफ का कॉन्सेप्ट मुझे पता है।
और मल्टीपल का सम इफ्स का तो कोई नहीं, फिर भी कर देता हूँ।
उसका।
कई बार क्या होता है कि बीच में छूट जाता है कुछ ना कुछ,
हाँ जी। जी।
है ना। कोई नहीं, वैसे ही data ले लेता हूँ।
जैसे मुझे इनकी समरी बनानी है तो वहाँ पे मैं सम इफ का formula यूज करता हूँ। ठीक है जी, अब इनकी सेल्स मुझे सबकी दिखानी है कितना है, तो मैं सम इफ का formula यूज करूँगा। सम इफ में रेंज होता है, क्राइटेरिया होता है, रेंज क्राइटेरिया वाला। जैसे मुझे संदीप की पूरी सेल्स चाहिए तो यहाँ से ये फुल रेंज सिलेक्ट करूँगा मैं, जिसमें मुझे क्राइटेरिया ढूंढना है, then comma तो क्राइटेरिया। ठीक है जी। फिर इसमें है सम रेंज। हाँ, ये सम रेंज ऑप्शनल की तरह इसलिए दिखा रहा है, ये जो बड़े ब्रैकेट होते हैं इसका मतलब होता है ऑप्शनल, कि अगर आपकी जो रेंज है और क्राइटेरिया वही है जिसमें सम होना है तो आपको सम रेंज चूज करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है जी, पर यहाँ पे है तो यहाँ पे हमने निकाल लिया। मान लीजिए अब इनकी किसी पर्टिकुलर सिटी में सेल्स ढूंढनी है, तो यहाँ पे मल्टीपल क्राइटेरिया हो गए तो हमारा सम इफ्स लगेगा। सम इफ्स में कहता है कि आप बाद में भूल सकते हो, इसलिए पहले से ही मुझे सम रेंज दे दो। ठीक है जी। अब क्राइटेरिया 1 रेंज और क्राइटेरिया 1, ठीक है जी। क्राइटेरिया 2 रेंज मेरी सिटी वाली हो गई और क्राइटेरिया 2 मेरा सिटी हो गया। उसको मैं फिक्स कर देता हूँ। तो एक पर्टिकुलर सिटी में इनकी सेल्स आ गई है। Then एक अजीब सा क्राइटेरिया बनाता हूँ कि जिनके नाम की स्टार्टिंग एस से हो रही है, ठीक है जी, उसका टोटल दे दें। इसका निकाल सकते हैं,
हाँ नहीं।
सम इफ से ही दिखाता हूँ आपको। तो मैंने कहा कि रेंज मेरी यही रहेगी नाम वाली, एस से स्टार्टिंग कैसे ढूंढनी है, इन्वर्टेड कॉमास में, ठीक है जी, एस लगाया। मैंने कहा नाम ये स्टार्टिंग एस से हो रही है पर आगे क्या है मुझे नहीं पता, तो वहां लगा दीजिए स्टार। ठीक है जी, आगे की डिजिट नहीं पता है तो स्टार, एक मिनट, मैंने इसमें सम रेंज तो दी नहीं, सम रेंज दे दी, तब ये आ रही है 3673। ठीक है जी, इसको चेक करना चाहेंगे कैसे, तो इसमें अपने पास ये फिल्टर में तो ऑप्शन होता ही है, बिगिंस विद एस। ओके, इसको यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो 3673 यहाँ दिखा।
अब इसी क्राइटेरिया में मैंने कहा कि एंडिंग विथ एच हो रहा हो, तो आगे क्या है मुझे पता नहीं और पीछे एच है, तो मैंने क्या किया, जो नहीं पता होता वहां स्टार लगा देते हैं। ठीक है जी, जो नहीं पता होता वहां स्टार लगा देते हैं। एंडिंग विथ का क्राइटेरिया हो गया ये। ठीक है जी। अब कहूँ कि बिगिनिंग, बीच में कहीं भी कुछ भी हो, जैसे मैंने कहा कि बीच में डबल ई होना चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, आगे नहीं पता मुझे क्या है, बीच में मुझे पता है डबल ई है और पीछे मुझे नहीं पता क्या है, आगे चाहे कुछ भी ना हो तब भी चलेगा। ठीक है जी। तो स्टार आगे पीछे लगा दिया, अननोन चीज के लिए स्टार लगा देते हैं, तो ये रिजल्ट दिखा रहा है कि डबल ई वाले इतने। Then अगर मुझे पता करना हो, क्योंकि यहाँ तो डिजिट स्पेसिफिक नहीं है, जैसे कि मान लीजिए एक नाम लिखा और मुझे ये नहीं पता कि यहाँ पे ए की ए है कि किसी ने यू लगाया है या जो भी है। ठीक है जी, अननोन डिजिट है, अननोन डिजिट के लिए क्या लगाएंगे, क्वेश्चन मार्क। ठीक है जी, तो उसमें ये तब भी ले लेगा रिजल्ट। ठीक है जी। अननोन जब जैसा कि मैंने बताया डिजिट ले रहा है, तो हम इससे एक और चीज करवा सकते हैं कि 4 डिजिट के अगर नाम है तो उनकी सेल, तो मैं 4 बार ये लगा दूंगा क्वेश्चन मार्क, तो 4 डिजिट का तो कोई है नहीं, क्यों सेल दिखाएगा। 5 डिजिट वालों की सेल दिखा दे, 4421 ये बता रहा है हमें 5 डिजिट वालों की सेल। इसमें फिल्टर में भी यही सब चीजें कर सकते हैं हम, जैसे कंटेंट्स में जाएं या इक्वल टू कर दें, इक्वल। अब ये देखिए, use question mark to represent any single character, use star to any series of character. ठीक है जी, तो मैं यहाँ पे 4 क्वेश्चन मार्क दे देता हूँ, इक्वल्स टू में किया, हाँ इक्वल्स में आएगा, और कर देता हूँ। अच्छा इसमें तो लगेगा कोई नहीं, दूसरा तरीका लगा लेते हैं, पर हो वही रहा है जो मैं कह रहा हूँ। यहाँ से लेंथ निकाल ली मैंने इन सब की।
अच्छा 4 डिजिट का तो था ही नहीं, तो यहाँ से मैं
5 डिजिट का।
5 डिजिट वाले सिलेक्ट कर लिए। अब इनको देख लिया मैंने, ये 4421, ठीक है। मेरे ख्याल से इक्वल्स में 5 डिजिट डालेंगे आ जाएगा। इक्वल्स पे मैंने क्या करना था, 1 2 3 4 5, तो आ रहा है ये 4421। तो मेरे ख्याल से ये वाला कॉन्सेप्ट आपको नहीं पता होगा, ठीक है जी।
नहीं, ये नहीं था।
हाँ, तो ऐसा ही कॉन्सेप्ट जो होता है हम काउंट if में भी लगा सकते हैं सेम, ठीक है। एक और चीज कि जैसे मुझे अब क्राइटेरिया देना है सम इफ में, जैसे मैं क्राइटेरिया दे रहा हूँ ना, तो सेल्स का एक क्राइटेरिया मेरे पास एक और ऐड कर लेता हूँ, या ऐसा कर लेता हूँ कि ग्रेटर देन 50 वाले इनकी सेल दिखा दो, कि जहां सेल ग्रेटर देन 50 हो वहां क्या सेल रहेगी, ठीक है जी। तो सम में दो कंडीशन ले लेता हूँ, सिटी नहीं लेता इस बार, पर फिर भी दो है, नाम तो है ही। तो सम रेंज मैंने पहले दे दी, ठीक है जी। नेम रेंज, नेम वाली रेंज दे दी और नेम यहाँ से चूज कर लिया। Then criteria 2 range जो है हमारी वो सेल्स ही है, ठीक है जी। और क्राइटेरिया 2 क्या है, ये रहा। तो ये हमारी ग्रेटर देन 50 वाला सेल्स, ठीक है। इसी क्राइटेरिया को अगर आपको वैसे देना हो, डायरेक्टली देना हो, तो आप क्या करेंगे, इन्वर्टेड कॉमास में देंगे। इस तरह के क्राइटेरिया यहाँ से greater than 50, less than 50, greater than equal to 50, इस तरह से इन्वर्टेड कॉमास के अंदर दिए जाएंगे। सम इफ और काउंट if वाले फंक्शंस में क्राइटेरिया इसी तरह से दिए जाएंगे, ठीक है जी। तो उसमें पूरा नहीं लगाएंगे कि वो सेल इक्वल टू ये ग्रेटर देन 50 वगैरह, ठीक है जी। इस तरह से अपने क्राइटेरिया चलते हैं सम इफ में। अब काउंट if में देख लेते हैं। काउंट में क्या होता है कि काउंट क्या क्या काउंट करता है। जैसे मैंने फुल रेंज दी तो ये मुझे काउंट करके बताएगा कि नंबर कितने थे। काउंट if जो है नंबर अल्फाबेट सब काउंट करता है, पर काउंट का खाली function लगाएंगे तो सिर्फ वो नंबर ही काउंट करेगा। तो अल्फाबेट भी अगर आपने कराने हैं तो काउंट ए का function लगेगा, ठीक है जी। और ये ऊपर वो सेल्स को भी काउंट करके बता रहे हैं, ठीक है जी। इसी तरह से आपके पास काउंट ब्लैंक है, तो इसमें जितनी ब्लैंक सेल है वो काउंट करके बताएगा उस रेंज में। Then आपका आ जाता है काउंट if, ठीक है जी। रेंज क्राइटेरिया कोई कितनी बार आया है देख सकते हैं, ये कितनी बार आया है रिकॉर्ड, 45 बार आया है ये नाम, ठीक है जी। और मल्टीपल क्राइटेरिया हो तो काउंट इफ्स लगाएंगे, ठीक है जी। इसमें criteria 1 range, criteria 1, criteria 2 range. मैंने कहा पहले ये काउंट करो नेम वाला, फिर मैंने कहा सिटी में जहाँ पर 1 हो, ठीक है जी। वो ऐसे रिकॉर्ड कितने हैं तो बता रहा 5 रिकॉर्ड ऐसे, ठीक है जी। उसमें एक और क्राइटेरिया लगा दूं कि सेल्स इनकी ग्रेटर देन 50 हो, ऐसे कितने क्राइटेरिया हैं, 4 रिकॉर्ड है, ठीक है जी। काउंट काउंट कराने के लिए आपका यूज होगा, ठीक है जी। और देख लेते हैं कोई इसमें छोटा तो नहीं, ये सब सारे हो चुके हैं, ठीक है जी। तो ये थे आपके मैथ्स के formula, ठीक है जी। तो आज का चैप्टर खत्म होता है, ठीक है सर,
ठीक है।
Okay.
Next week array formula पढ़ाएंगे।
अभी एरे पे नहीं, अभी।